दोस्तों, देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई में एक ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हो गया था जिससे बहुत सारे कस्टमर परेशान थे और इनके साथ साथ AePS वाले परेशान थे, यानी कि जो AePS से निकासी करते वो लोग भी परेशान थे। इसमें प्रॉब्लम यह था कि AePS के माध्यम से कोई ट्रांजैक्शन नहीं हो रहा था, यानी कि अधिक से अधिक लोग परेशान हो चुके थे। लेकिन हाल ही में एक खबर आया है जिसमें देखने को मिला है कि AePS के माध्यम से आप आसानी से पैसा निकाल सकते हैं। तो चलिए मैं इसका लाइव टेस्ट करता हूं और देखता हूं कि क्या AePS के माध्यम से फाइनली पैसा निकल रहा है या नहीं निकल रहा है, या अफवाहें आ रही है कि पैसा निकल रहा है। तो संपूर्ण जानकारी आपको हमारे वीडियो में मिल जाएगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सेलेक्ट बैंक लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लोग आके बैंक को सेलेक्ट करते हैं, यानी कि मेरा भारतीय स्टेट बैंक है, यानी कि एसबीआई में खाता है तो एसबीआई को सिलेक्ट करते हैं। तो चलिए मैं एसबीआई लिख के सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके जस्ट नीचे आधार नंबर को मैं फिल करता हूँ। जैसे मैं आधार नंबर को फिल कर दे रहा हूँ, उसके जस्ट नीचे सेलेक्ट टाइप दे रहा है, कैश विड्रॉल दे रहा है, बैलेंस इंक्वायरी, मिनी स्टेटमेंट। तो मुझे कैश विड्रॉल चाहिए तो कैश विड्रॉल पे टिक आउट करते हैं। उसके जस्ट नीचे आते हैं, यहाँ से क्या करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर को फिल करना है, यानी कि कोई भी दस डिजिट का मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके जस्ट नीचे आकर अमाउंट को फिल करना है। तो चलिए पाँच हज़ार रुपया निकालना है, पाँच हज़ार रुपया फिल करके उसके जस्ट नीचे हम लोग स्क्रॉल करके आएंगे। यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आप लोग को दिख रहा है, इस पे सिंपल सा हम लोग क्लिक करेंगे। जैसे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ से हम लोग ओके करेंगे। जैसे ओके करेंगे तो देखेंगे फाइनली यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा और जो कस्टमर आए थे हमारे दुकान पे, यानी कि हमारे शॉप पे, उनके अकाउंट से पाँच हज़ार रुपया विड्रॉल हो गया आसानी से। आप लोग यहाँ देखेंगे अमाउंट जो है पाँच हज़ार रुपया उनके अकाउंट से विड्रॉल हो गया आसानी से। यहाँ यहाँ से मैं चाहूँ तो प्रिंट आउट उनको निकाल कर दे सकता हूँ, लेकिन मैं प्रिंट आउट निकाल कर नहीं देता हूँ। ऐसे ही बता देता हूँ कि आपके अकाउंट से इतना रुपया विड्रॉल हो गया और इतना रुपया बच गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आपके पास भी कस्टमर आते हैं तो आप आसानी से पैसा निकाल सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा।